तो इंटरव्यू से मैं भी बहुत डरती थी। इनफैक्ट मेरे मॉक्स में भी मेरे को रियल इंटरव्यू तो छोड़ो, अब मुझे मॉक से भी बहुत डर लगता था। थर्ड पैनल मेंबर ने मुझे ई वेस्ट के बारे में पूछा, बजट में क्या क्या मेजर्स लिए गए हैं हमारी इकॉनमी के लिए, वो पूछा। उस पर उन्होंने पूछा था कि जो जोशीमठ वाला इशू हुआ था उत्तराखंड में, कि कैसे हम टूरिज़्म और लाइवलीहुड को बैलेंस कर सकते हैं, इन्वायरमेंट को बैलेंस कर सकते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी पे क्वेश्चन पूछे कि क्या क्या एडवांटेजेस हैं न्यूक्लियर एनर्जी के, हम क्यों प्रमोट कर रहे हैं, उसके नुकसान क्या हैं।
यूपीएससी में रिटन क्वालिफाई करने के बाद एक होता है पर्सनालिटी टेस्ट, जिसको हम इंटरव्यू बोलते हैं। तो कई लोगों के मन में ये सवाल आता है कि हम रिटन भले ही क्वालिफाई कर लें, लेकिन इंटरव्यू को कैसे बीट करें। तो इंटरव्यू को बीट करने के लिए कुछ ट्रिक्स हैं और कुछ टिप्स हैं। हमारे साथ में इस समय मौजूद हैं यूपीएससी 2022 की जो उन्होंने बीट किया है, उनकी फिफ्टियथ रैंक आई है, उनका नाम है दीक्षिका जोशी जी। उन्हीं से बातचीत करते हैं कि इंटरव्यू को कैसे बीट कर सकते हैं आप।
जब मैं इंटरव्यू की तैयारी कर रही थी तो मैं भी बहुत नर्वस थी और मुझे भी नहीं पता था कि मैं कैसा परफॉर्म करूँगी। इनफैक्ट इंटरव्यू देने के बाद भी मैं बहुत खुश नहीं थी। तो और अभी मार्क्स देख के भी मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो लोग क्या जज करते हैं। बट मोस्टली मुझे लगता है कि वो लोग आपका, आप क्या कितने क्वेश्चन आंसर करते हैं ये नहीं देखते हैं। वो ये देखते हैं कि आप जब आंसर नहीं कर पा रहे हैं, अगर आपको चार पांच क्वेश्चंस भी नहीं आ रहे हैं, तो क्या आप उसमें अपना काम मेंटेन कर पा रहे हैं या आप आराम से सॉरी बोल के उस क्वेश्चंस को डॉच कर पा रहे हैं। तो मुझे लगता है मेरे लिए यही काम किया काम किया क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे मेरे इंटरव्यू में जिनको मैंने नहीं आंसर किया था।
तो हम लोग बातचीत करते हैं कि उस तरह के जो हमारे उनकी प्रिपरेशन होती है ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के समय कौन से ऐसा जो है इंटरव्यू के क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए दीक्षिका जी से हम बातचीत करते हैं इस बारे में कि कितना इंपॉर्टेंट है उनका graduation, post graduation and twelfth का जो उनकी पढ़ाई है।
आ, तो जो आ, मेरा स्मिता नागराज मैम का बोर्ड था और उन्होंने जो पहला सवाल चेयरपर्सन वुमेन ने मुझसे पूछा था, उन्होंने मेरे को आ, मेरे होम टाउन के बारे में पूछा था that what do you like about Haldwani. इसके बाद उन्होंने मेरे को पूछा था कि आ, आ, कि मेरा तो मेरे बहुत सारे अचीव अचीवमेंट्स मैंने लिखे थे अपने डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म में, और उन्होंने मुझे पूछा कि इसमें से सबसे तुम्हारा सबसे प्रिय अचीवमेंट कौन सा है। तो मैंने अपने बीटेक के दौरान में एक all terrain vehicle manufacturing competition में पार्टिसिपेट, मैं उस टीम की मेंबर थी। तो मैंने बोला मैम कि मेरा ये सबसे प्रिय अचीवमेंट है। और फिर वहाँ से मेरा इंटरव्यू थोड़ा मास ट्रांसपोर्ट की तरफ गया कि हम मास ट्रांसपोर्ट क्यों प्रमोट करते हैं और इतना पोल्यूशन है, फिर भी हम प्राइवेट जो व्हीकल्स हैं उनको क्यों प्रमोट कर रहे हैं। यहाँ से जो मेरा आंसर था उसके बेसिस पे मैम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करी कि विमेन के लिए मास ट्रांसपोर्ट क्यों फ्री होता है। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि <clears throat> अगर मुझे मास ट्रांसपोर्ट फ्री कराने की स्कीम बनानी पड़ेगी तो मैं क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखूँगी। ये मैम का लास्ट क्वेश्चन था। फिर जो अगली मेंबर थी उन्होंने मुझसे न्यूक्लियर एनर्जी पे क्वेश्चन पूछे कि क्या क्या एडवांटेजेस हैं न्यूक्लियर एनर्जी के, हम क्यों प्रमोट कर रहे हैं, उसके नुकसान क्या हैं, उसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं, क्या हम फॉसिल फ्यूल्स को फेज़ आउट कर पाएंगे। तो इस इसके अराउंड मेरे सेकंड पैन मैं पैनल मेंबर के क्वेश्चन थे। थर्ड पैनल मेंबर ने मुझे ई वेस्ट के बारे में पूछा और ई वेटिंग ई वोटिंग के बारे में पूछा, बजट में क्या क्या मेजर्स लिए गए हैं हमारी इकॉनमी के लिए वो पूछा। इसके उसके बाद जो आखिरी पैनल मेंबर थे उन्होंने मुझसे मुझसे पूछा था कि रिन्यूएबल एनर्जी की डिसएडवांटेजेस क्या हैं और उत्तराखंड में कोई हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है जिसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट चल रहा था, वो कौन सा प्रोजेक्ट है। और मैंने एक इमर्जिंग एनर्जी रिसोर्सेज करके एक सब्जेक्ट पढ़ा था अपने मास्टर्स में, वो कौन से इमर्जिंग एनर्जी रिसोर्सेज हैं। और बेसिकली यही था मेरा जो आखिरी पैनल मेंबर था उनके क्वेश्चंस। अच्छा, एक और पैनल मेंबर ने मुझसे मेरी हॉबीज़ पे क्वेश्चन पूछे थे। तो मेरी एक हॉबी थी रिलीजियस टूरिज़्म, उस पर उन्होंने पूछा था कि जो जोशीमठ वाला इशू हुआ था उत्तराखंड में, कि कैसे हम टूरिज़्म और लाइवलीहुड को बैलेंस कर सकते हैं, इन्वायरमेंट को बैलेंस कर सकते हैं। और जो दूसरा क्वेश्चन उन्होंने पूछा था कि स्वामी विवेकानंद ने उत्तराखंड में काफ़ी टाइम बिताया है, उनको एनलाइटनमेंट भी मिला है, तो कहाँ कहाँ उन्होंने मेडिटेशन करा था, ये पूछा था। तो बस इतने ही क्वेश्चंस थे मेरे इंटरव्यू के।
ये आपने जो है आपने बताया कि इंटरव्यू में जितने क्वेश्चंस थे वो आ, मतलब गहराइयों की ओर जाते हैं वो इंटरव्यूज़ जो अगर आप अपने जो हॉबी से रिलेटेड या अपनी एजुकेशन से रिलेटेड जो फॉर्म फिल करते हैं, जो आपने बताया इंटरेस्ट फॉर्म बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं?
Detailed application form.
Detail application form. अगर आप लोग जिस समय डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म अपना फिल करें तो जाहिर सी बात है कि अपने इंटरेस्ट की चीज़ें ही बता पाएँ, जिसके थ्रू आप इंटरव्यू के जो इंटरव्यूअर हैं उनको अपने सही जवाब दे पाएँ। कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहते हैं कि उन स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर से जो लोग प्रिपरेशन करते हैं लेकिन इंटरव्यू में बार बार मात खा रहे हैं या इंटरव्यू को से वो डरते हैं, तो डर कैसे निकालना चाहिए इंटरव्यू के सामने?
तो इंटरव्यू से मैं भी बहुत डरती थी। इनफैक्ट मेरे मॉक्स में भी मेरे को रियल इंटरव्यू तो छोड़ो, अब मुझे मॉक से भी बहुत डर लगता था। तो मैं यही कहूँगी कि आप मॉक्स देते रहिए और इवेंचुअली आफ्टर वन और टू मंथ्स आपका डर थोड़ा कम हो जाएगा। हटेगा तो नहीं, क्योंकि रियल इंटरव्यू में सच में बहुत अननर्विंग एक्सपीरियंस होता है, वो सच में बहुत डर लगता है और सबको लगता है।
तो एक तो यही कहूँगी। दूसरा कि अपना डैफ अपनी तरफ से आप जितनी तैयारी कर सकते हैं वो करके जाइए, डैफ अच्छे से प्रिपेयर करिए, प्रैक्टिस करिए। बाकी आ, आप आ, बाकी इंटरव्यू में सब्जेक्टिविटी है, जैसे मैंने कहा मुझे भी लग रहा था कि मेरा इंटरव्यू बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ है, पता नहीं मेरे को कैसे पैनल मेंबर मैम मार्क्स देंगी, बट मुझे बहुत अच्छे मार्क्स मिले हैं, one of the top marks मिले हैं। तो वो पता नहीं वो लोग क्या जज करते हैं। आप काम रहिए, कंपोज रहिए, अपना ओरिजिनल सेल्फ रहिए। मेरे को लगता है वो लोग बहुत एक्सपीरियंस लोग होते हैं, आप थोड़ी भी फेकनेस वहाँ पे लेके जाएंगे या थोड़ा भी आप रिहर्स लगेंगे उनको, तो मुझे लगता है वो कहीं ना कहीं नेगेटिवली रिफ्लेक्ट करता है। मैं बहुत नेचुरल थी, मेरे को ज़्यादा मैंने मॉक्स भी नहीं दिए थे, तो मुझे लगता है वही काम करा मेरे लिए कि I was my original self in front of the board.
जी ने बताया कि किस तरीके से आप इंटरव्यू को बीट कर सकते हैं। आपके लिए नॉर्मल जो है रहना बड़ा इंपॉर्टेंट है इंटरव्यूअर, क्योंकि कई बार ऐसी ऐसी चीज़ भी पूछ लेते हैं जो कि निजी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं इफेक्ट डालती है, सामाजिक जीवन में तो करती ही है। ऐसे ही कुछ इंटरव्यू के लिए हम लोग लगातार आपको यूपीएससी की प्रिपरेशन या फिर और एग्जाम्स को लेकर हम लोगों ने, अगर आप लोगों ने एनडीए का का जो टॉपर था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो आप देख सकते हैं, हम लोग आई बटन में उसका लिंक भी देंगे, वो भी हल्द्वानी के ही हैं। तो ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे और हम आपको बताते रहेंगे कि कौन सबसे आगे हैं। तो हमारे साथ में इस समय मौजूद है सबसे आगे वाली दीक्षिका जी। बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you sir, thank you.